Welcome all of you on my YouTube channel Economics with Excellence. Money and banking में आज हम money के फंक्शन जो हैं उनको स्टडी करेंगे और इसमें देखेंगे कि जो money के फंक्शन है वो कौन-कौन से होते हैं और इनको कितने टाइप्स में डिवाइड किया जाता है। तो ये जो चार्ट मैंने बनाया है इसमें आप देख सकते हैं जो चार्ट होता है ना, इसके माध्यम से जो कोई भी चीज़ है इसको समझना बहुत ही इजी होता है। सो जो ये चार्ट बता रहा है कि जो money of functions of money है उसको जो है वो तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इसमें जो फर्स्ट फंक्शन है money का वो है प्राइमरी फंक्शन, और जो सेकंड फंक्शन है उसमें सेकेंडरी फंक्शन जो है उसमें तीन प्रकार के money के फंक्शन आते हैं, और जो प्राइमरी फंक्शन है उसमें दो प्रकार के जो हैं वो money के फंक्शन आते हैं। और थर्ड इसमें कॉन्टिजेंट फंक्शन, कॉन्टिजेंट फंक्शन में money के तीन प्रकार के जो हैं वो फंक्शन आते हैं। तो इन्हीं को जो है हम बारी बारी से डिस्कस करेंगे। तो money का जो प्राइमरी फंक्शन होता है, basically primary function it means कि जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट फंक्शन जो होता है money का, प्राइमरी में वो सारी चीज़ें आती हैं जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती हैं, या फिर जो अदर जो money के फंक्शन हैं उनके अकॉर्डिंगली वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। तो प्राइमरी फंक्शन में यहाँ पर दो प्रकार के फंक्शन होते हैं money के, जिसमें है medium of exchange and measure of value. So medium of exchange means that money can be used to make payments for all the transaction of goods and services. इसका मतलब ये है कि जो money है उसका यूज़ पेमेंट्स के लिए किया जाता है। कोई भी जो व्यक्ति है वो किसी भी प्रकार की वस्तुओं या फिर सेवाओं का जो है वो उपभोग करना चाहता है या फिर उनको खरीदना चाहता है, तो इसके लिए जो money जो है वो बहुत ही यूज़फुल सोर्स है, और इन्हीं सेवाओं और वस्तुओं के लिए जो है money का जो है वो मीडियम ऑफ एक्सचेंज या फिर जो भुगतान है money का वो किया जा सकता है। तो मीडियम ऑफ एक्सचेंज क्या है कि एक चीज़ के बदले में जो है दूसरी चीज़, और ये जो दूसरी चीज़ है वो money होती है। It means कि एक वस्तु के बदले में या फिर एक वस्तु की जब हम खरीद करते हैं उसका, उसके लिए जो हम भुगतान करते हैं वो money के द्वारा करते हैं। सो, इस तरह से जो मीडियम ऑफ एक्सचेंज है वो money का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है वो फंक्शन है। सेकंड इसमें फंक्शन है मेजर ऑफ वैल्यू। सेकंड जो money का फंक्शन है वो है measure of value. So water system में हमने क्या स्टडी किया था कि उस समय वस्तुओं का वस्तुओं के साथ जो आदान प्रदान होता था उसमें जो मेजर ऑफ वैल्यू थी उसमें बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्टीज रहती थी, वस्तुओं को जो है इजीली मेजर नहीं किया जा सकता था। तो इसी को जो है आगे money का फंक्शन जो है मेजर ऑफ वैल्यू, इसका मतलब है कि जो money है उसकी एक पर्टिकुलर यूनिट है उसको जो है वो मेजर किया जा सकता है। यानी कोई कंज्यूमर है उसको पता है कि जो सौ रुपये है उसके पास, तो उसको पता है कि सौ रुपये में उसको कितनी चीज़ आएगी या फिर किसी कमोडिटी की वो कितनी इकाइयाँ परचेज कर सकता है।
तो जो money है उसकी एक पर्टिकुलर वैल्यू है, उसकी एक यूनिट है, उसको जो है वो मेज़र किया जा सकता है। अब हम इसकी सेकेंडरी फंक्शन की बात करते हैं। सो सेकेंडरी फंक्शंस में सबसे पहले स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट हम डिस्कस करेंगे। स्टैंडर्ड ऑफ डेफर्ड पेमेंट्स का यहाँ पर मतलब है कि जब कोई भी जो पेमेंट है उसको फ्यूचर में जो है हम भुगतान कर सके इजीली। सो जो बार्टर सिस्टम में क्या होता था कि जो डेफर्ड पेमेंट है या जो फ्यूचर पेमेंट्स है वो लगभग ना के बराबर थी और उसी के कारण जो उनका ट्रेड था या फिर जो एक्सचेंजेस थे एक वस्तु के साथ दूसरी वस्तु के, वो जो थे बहुत ही कम होते जा रहे थे और उसमें बहुत सारी डिफ़िकल्टीज उनको देखने को मिलती थी। तो फंक्शंस ऑफ money में क्या है, money का जो एक कार्य है उसमें क्या है कि जो money की फॉर्म में फ्यूचर की जो पेमेंट्स हैं वो इजीली की जा सकती हैं। आज के दौर में जो डेफर्ड पेमेंट्स है उनको करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। डेफर्ड पेमेंट का मतलब है यहाँ पर कि फ्यूचर पेमेंट्स। फ्यूचर पेमेंट्स आज के दौर में जो कंज्यूमर है वो बहुत सारी जो ड्यूरेबल गुड्स है उनका कंजम्पशन करता है या फिर उनको परचेज करता है। तो फॉर एग्जांपल जैसे मशीन वगैरह, वॉशिंग मशीन खरीदता है कोई कंज्यूमर, टीवी सेट्स वगैरह खरीदता है, या फिर जो लोन लेते हैं कोई भी कंज्यूमर बैंक से जब लोन लेते हैं, कोई भी बैंक है जिससे लोन लेते हैं, तो इन्हीं सारे भुगतान को जो है वो पूरा करने के लिए money जो है ये जो है एक एसेंशियल इंस्ट्रूमेंट है। और इन्हीं सभी चीज़ों के भुगतान को जो है वो, इनके जो भुगतान है उनको जो है वो फ्यूचर में किया जा सकता है और money के द्वारा फ्यूचर में किए जाने वाला भुगतान जो है ये बहुत ही आसान हो गया है। इसीलिए money जो है वो डेफर्ड पेमेंट के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट सोर्स है। अब नेक्स्ट पॉइंट हम इसमें डिस्कस करेंगे स्टोर ऑफ वैल्यू। जब हम बार्टर बार्टर सिस्टम की बात करते हैं तो उसमें स्टोर ऑफ वैल्यू, वैल्यू को स्टोर कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था, क्योंकि हमने देखा है कि जो कमोडिटी के द्वारा कमोडिटी की वहाँ पर एक्सचेंज होती थी उसमें जो था वैल्यू को स्टोर कर पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। तो ये जो प्रॉब्लम थी इसको money के द्वारा जो है वो सुलझाया जा जा सका और ये जो है एक वैल्यू को स्टोर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सोर्स बन गया। और जो ये पैसा है इसको स्टोर क्यों करते हैं लोग? बेसिकली अपनी जो फ्यूचर कंजम्पशन है उनको पूरा करने के लिए, या फिर जो फ्यूचर में अगर प्राइस की फ्लक्चुएशन होती है तो उसको फुलफिल करने के लिए जो है वैल्यू को स्टोर किया जाता है। या फिर किसी वस्तु की जो प्राइस है वो आज हाई है तो आगे जब वो प्राइस लो होगी तो उसी को परचेज करने के लिए ये जो वैल्यू है इसको स्टोर किया जाता है। और इसी के साथ साथ ही जो फ्यूचर पेमेंट्स होती हैं इनको जो है वो करने के लिए भी वैल्यू को जो है वो स्टोर किया जाता है।
सेकेंडरी फंक्शन में नेक्स्ट इसका फंक्शन है ट्रांसफ़र ऑफ वैल्यू। इसका मतलब है कि जो वैल्यू है या फिर जो money है उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो है वो ईजिली ट्रांसफ़र किया जा सकता है। जबकि हम बार्टर सिस्टम में देखते हैं देखते हैं कि जहाँ पर गुड्स का गुड्स के साथ एक्सचेंज हो रहा है वहाँ पर वस्तुओं को जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता था और उस समय जो था ट्रांसपोर्टेशन जो कॉस्ट होती थी वो भी बहुत ज़्यादा आती थी। तो जो money है इसको जो है एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसफ़र करना बहुत ही ज़्यादा इजी है। आज के दौर में जब जो दो देश जो हैं वो आपस में ट्रेड करते हैं तो इसको जो है इनकी जो पेमेंट्स होती है ये जो है ऑनलाइन हो जाती है या फिर जो इनकी जो वैल्यू है इनको जो है एक एक देश से दूसरे देश पर जो ट्रांसफ़र होता है इनका ये बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। तो ये भी money का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है। money के जो थर्ड फंक्शंस में जितने भी टाइप आते हैं basis of credit, distribution of social income and maximum benefits, इसकी अब हम बात करेंगे। तो कॉन्टिजेंट फंक्शन में सबसे पहले जो इसका फंक्शन है वो है बेसिस ऑफ क्रेडिट। अब कोई भी जो कंज्यूमर है या फिर जो बैंक है, जो money है बेसिकली वो जो है लोन की जो फैसिलिटी है वो प्रोवाइड करती है। तो जब कोई कंज्यूमर बैंक से लोन लेता है और उसी लोन को आगे जो बैंक है उससे जो है वो अपना क्रेडिट क्रिएट करती है। अब उस व्यक्ति के जो लोन है उसको दिया जाएगा और उससे जो क्रेडिट है उस लोन के बदले में जो वो इंटरेस्ट है वो बैंक जो है वो ले लेती है। तो जो money है इसके द्वारा ये जो है बेसिस ऑफ क्रेडिट या फिर जो क्रेडिट क्रिएशन है इसको कर पाना पॉसिबल हो सका है। और जो नेक्स्ट इसका फंक्शन है वो है distribution of social income. So जो सोशल इनकम है या फिर जो equal distribution of income and and wealth है इसको जो है इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर पाना money के द्वारा संभव हो सका है। पहले के दौर पर जो है ये सब संभव नहीं हो सकता था क्योंकि पहले का जो भुगतान था वो वस्तुओं से वस्तुओं के द्वारा होता था। पर आज के टाइम में जब money जो है वो इंट्रोड्यूस हो चुकी है तो इसके द्वारा जो है जो इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन है उसको कर पाना बहुत ही ज़्यादा सरल हो गया है। नेक्स्ट इसमें पॉइंट है मैक्सिमम बेनिफिट। मैक्सिमम बेनिफिट्स में हम इसमें डिस्कस करेंगे कि जैसा कि हमने पहले स्टडी किया हुआ है कि एक बंदे का जो एक्सपेंडिचर होता है वो दूसरे की क्या होती है, इनकम। सो ये जो इनकम है या फिर ये जो साइकिल है ये चलता रहता है और इसी से जो है वो एक सोसाइटी जो है वो मैक्सिमम बेनिफिट तक पहुंचती है। सो, ये जो money का फंक्शन है ये मैं सोशल बेनिफिट ये जो है वो money के इंट्रोडक्शन के बाद ही जो है वो संभव हो सका है। I hope कि आपको ये जो फंक्शन है money के ये अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर इसमें आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching my video.